हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग cppnet 2020 में जो अभी entrance exam हुआ है, हुआ तो 2021 में है, क्योंकि 7 जनवरी को entrance exam हुआ है, 7 जनवरी 2021 में। बट ये किस बैच के लिए है? 2020 के लिए बैच है, तो ये 20 के लिए बैच है, आप लोग ये जान लीजिए। तो ये वीडियो किस बेस पे बनेगी, ये वीडियो बनने वाली है कितना फीस आपका ट्यूशन फीस लगेगा और कितना फीस हॉस्टल का लगेगा। तो ये फीस से रिलेटेड वीडियो बनने वाली है, तो आप लोग लास्ट तक वीडियो देखिए, एकदम आपको पूरा कंफर्म क्लियर हो जाएगा कितना क्या लगने वाला है। और स्टूडेंट अगर ये जितने भी स्टूडेंट क्वालिफाई किए हैं और कितनी वीडियो मेरी कट ऑफ की, लगभग 2 से 3 वीडियो कट ऑफ की बन चुकी है, तो आप लोग प्लीज़ वो सभी वीडियो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक भी प्रोवाइड कर देंगे और काफ़ी स्टूडेंट देख भी लिए हैं। जो स्टूडेंट नहीं देखे हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगी, वहाँ पर क्लिक करेंगे और 2 से 3 वीडियो कट ऑफ पे बनी है वो देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में, आज को वीडियो जो है शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि स्टूडेंट आप लोग वीडियो को प्लीज़ शेयर करें। और आप लोग का टारगेट क्या था, जब हम शुरू किए थे इस पर काफ़ी तैयारी भी कराए थे और बोले थे कि आप लोग चैनल को काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज करिए, डेली आप लोग एक सब्सक्राइबर डेली इंक्रीज करिए तो फिर मज़ा आएगा। आप लोग हेल्प करिए, चैनल को ग्रो कराइए, जिससे नेक्स्ट ईयर में काफ़ी स्टूडेंट जो भी आने वाले हैं इसी के चैनल के थ्रू आए। और आप लोग प्यारा सा कमेंट करें, गंदा कमेंट ना करें, ये भी रिक्वेस्ट है आपसे। तो चलिए हम लोग आज के इस वीडियो में से शुरू करने से पहले आपको बता देते हैं कि इसके, इसके जो पहले वीडियो अपलोड हुआ था मेरे चैनल पे वो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड था। तो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड था तो, तो उसमें काफ़ी क्वेश्चन, काफ़ी मतलब क्यूरी हैं वो किस पे कमेंट पे, तो उसका भी लास्ट में देखेंगे कि कितने कमेंट हैं और किस से रिलेटेड है, तो वो भी एकदम क्लियर कर लेंगे। डॉक्यूमेंट से कुछ कुछ मतलब क्वेश्चन है स्टूडेंट के। तो चलिए आज के इस वीडियो में देखते हैं प्रशिक्षण शुल्क कोर्स फीस कितना लगने वाली है। अगर आप यहाँ पे एडमिशन लेते हैं तो कितनी फ़ीस आपकी लगेगी डिग्री कोर्स में और diploma course में, और अगर हॉस्टल लेते हैं तो कितनी फ़ीस लगने वाली है। तो ये देख लीजिए प्रशिक्षण शुल्क कोर्स फीस क्या है। प्रशिक्षण शुल्क paramedical में nursing, PHARMACY, यहाँ पे 3 कोर्स का आपका एडमिशन होगा। और paramedical में जो diploma course आते हैं nursing, PHARMACY, PHARMACY में तो ओनली यहाँ बी फार्मा है, diploma degree तो है नहीं। विभिन्न पाठ्यक्रम हेतु प्रशिक्षण एवं छात्रावास शुल्क निम्न तालिका के अनुसार देय होगा। तो ये तो इसमें बनाया गया है, देख सकते हैं आप। इसमें डे स्कॉलर, डे स्कॉलर का मतलब मीन्स होता है जो कि हॉस्टल नहीं लेंगे, अपने घर से पढ़ाई करने आएंगे, मतलब हॉस्टल वो अलॉट नहीं करवाएंगे, हॉस्टल में नहीं रहेंगे। अब ये क्लियर हो गया होगा।
तो उनकी फ़ीस कितनी लगने वाली है अगर वो डिग्री कोर्स करते हैं और अगर वो diploma course करते हैं। तो अगर वो डिग्री कोर्स करते हैं तो ये देख लीजिए उनके उनतीस हज़ार पाँच सौ लगने वाले हैं। अगर वो diploma course करते हैं तो पच्चीस हज़ार लगने वाले हैं। ओनली इतने ही फीस लगने वाले हैं, हॉस्टल फीस तो लगेंगे ही नहीं। तो वही हॉस्टल फीस उनका कम हो गया है तो उनतीस हज़ार पाँच सौ उनके टोटल लगेंगे अगर वो डिग्री कोर्स करते हैं। अब कौन कौन से डिग्री कोर्स हैं इसमें इसकी वीडियो मेरे चैनल पे कंप्लीट बनी हुई है, दो से तीन वीडियो है, आप लोग वहाँ देख सकते हैं। तो और इसमें कह रहा है डिप्लोमा पाठ्यक्रम, तो डिप्लोमा पाठ्यक्रम को अगर आप डिप्लोमा की कोई भी डिग्री लेते हैं, डिग्री मतलब कोई भी कोर्स करते हैं डिप्लोमा की, तो उसमें आपको पच्चीस हज़ार देना होगा। चलिए नेक्स्ट में देखते हैं। नेक्स्ट में ये देख लीजिए आवासीय छात्रों हेतु, अगर आप हॉस्टल भी लेते हैं, यहाँ पढ़ाई भी करते हैं और यहाँ गर्ल्स और बॉयज़, ये भी देख लीजिए काफ़ी कमेंट आता है कि यहाँ पे गर्ल्स हॉस्टल है कि नहीं, तो यहाँ पे गर्ल्स भी हॉस्टल है और बॉयज़ भी हॉस्टल है। तो ये आपका हो गया, यहाँ गर्ल्स बॉयज़ दोनों हॉस्टल हैं, कैंपस एक ही है, कैंपस सभी एक ही कैंपस है, उसी में आपको गर्ल्स हॉस्टल भी मिलेगा, आपको उसी में बॉयज़ हॉस्टल भी मिलेगा। तो और गर्ल्स हॉस्टल का रिस्ट्रिक्शन है थोड़ा, ऐसा नहीं कि जब भी मतलब घूमने जा सकते हो, कुछ रूल रेगुलेशन है वो फॉलो करने पड़ते हैं, तो सेफ़ है। ऐसा नहीं है कि गर्ल्स का यहाँ रहना सेफ़ नहीं है, एकदम सेफ़ है। तो चलिए ये देखते हैं, अगर आप यहाँ पे हॉस्टल अलॉट करवाते हैं तो फिर आपको चौंतीस हज़ार तीन सौ रुपये देने होंगे किस कोर्स के लिए, डिग्री कोर्स के लिए, और उनतीस हज़ार आठ सौ रुपये देने होंगे किस कोर्स के लिए, diploma course के लिए। अगर कोई diploma course आप करते हैं तो ये देख लीजिए, ये पा ये आपका कितना हॉस्टल का फीस लगता है, एक साल का चार हज़ार आठ सौ रुपये लगता है। या आप डिग्री कोर्स करें या आप diploma course करें तो दोनों का सेम फीस होता है, चार हज़ार आठ सौ रुपये एक साल का होता है, ये जान लीजिए। नेक्स्ट ईयर में फिर आपको चार हज़ार आठ सौ रुपये देने होंगे। ये ओनली नेक्स्ट ईयर में आपको पाँच हज़ार ये ओनली नहीं देने होते हैं और आपको उनतीस हज़ार तीन सौ रुपये नेक्स्ट ईयर देने पड़ते हैं। ये देख लीजिए, चौंतीस हज़ार तीन सौ में से आपको उनतीस हज़ार तीन सौ रुपये देने पड़ते हैं। कितने देने पड़ते हैं? उनतीस हज़ार तीन सौ। तो इसमें मैं आपको ये क्लियर हो गया होगा कि कितने फीस आपके देने होंगे, चौंतीस हज़ार तीन सौ टोटल डिग्री कोर्स के देने होंगे। अगर आप हॉस्टल लेते हैं तो ये पूरा चौंतीस हज़ार तीन सौ है, चार हज़ार आठ सौ पर ईयर, एक साल का चार हज़ार आठ सौ रुपये लगेंगे। नेक्स्ट ईयर में फिर चार हज़ार आठ सौ जोड़ के उनतीस हज़ार तीन सौ रुपये ये यूनिवर्सिटी लेती है। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि हमको अगर हॉस्टल में रहना है तो कितना फीस पेमेंट देना पड़ेगा। तो इसमें लिखा भी गया है, प्रवेश प्राप्त करने के पश्चात यदि अभ्यर्थी प्रवेश निरस्त करने हेतु तो अनुरोध करता है तो शुल्क वापस करने के संबंध में विश्वविद्यालय के नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। उक्त शुल्क में किसी भी प्रकार की कोई भी छूट अनुमेय नहीं है। तो अगर आप मान लीजिए एडमिशन ले लिए तो आपकी फीस रिफंड तो होती नहीं है यहाँ पे। हाँ, तो ये आपका था, तो ये कंप्लीट हो गया होगा। चलिए हम लोग वो डॉक्यूमेंट्स जो कल वाली वीडियो थी उससे कुछ क्वेश्चन थे उसको भी देख लेते हैं, और नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ इसी से रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो आएगी। आपको हॉस्टल में जो होता है, हॉस्टल की एक वीडियो मेरे चैनल पे पड़ी हुई है कि अगर आप हॉस्टल लेते हैं और हॉस्टल में जो आप रूम मिलता है आपको डबल सीटर, एक आप रहेंगे उसमें, एक आपका रूम पार्टनर रहेगा, तो उसका एक पूरी रिव्यू पूरा वीडियो बना हुआ है, आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं कि उसमें कौन-कौन सी आपकी फैसिलिटी कौन-कौन सी प्रोवाइड की जाती है एक रूम में। उसका वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक प्रोवाइड कर देंगे, वो भी आप देख लीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो एक कैंपस की वीडियो बनने वाली है और एक हॉस्टल में मेस जहाँ पे हम लोग खाना वाना खाते हैं उसकी भी एक वीडियो बनने वाली, अभी अपलोड हो जाएगी दो तीन दिन में। तो चलिए कुछ क्वेश्चन उससे कल से वाले मतलब जो मीन्स क्या है, जो एक डॉक्यूमेंट की रिलेटेड वीडियो बनी थी तो उसमें काफ़ी स्टूडेंट का क्या था, क्यूरी भी था, क्वेश्चन भी था कि कैसे क्या है, तो उसका भी देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन ये था कि करेक्टर सर्टिफिकेट जो है कहाँ, मतलब कहाँ बनेगा करेक्टर सर्टिफिकेट। तो करेक्टर सर्टिफिकेट आपका जो बनेगा जहाँ पे आप ट्वेल्थ पास किए होंगे, जहाँ से आप टीसी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लेंगे, वहीं पर करेक्टर सर्टिफिकेट उसी के साथ में बनता है और वहीं बन जाएगा। तो ये क्लियर हो गया होगा कहाँ पे बनता है, वहीं जहाँ से आप टीसी बनवाएंगे। टी ये भी एक क्वेश्चन है कि टीसी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट जो है ये लाना अनिवार्य है या नहीं, किसी स्टूडेंट का एक कमेंट था। तो टीसी का लाना आपको अनिवार्य है। ऐसा नहीं है कि अगर आप टीसी नहीं लेके आते हैं तो आपका एडमिशन नहीं होगा। एडमिशन होगा, काउंसलिंग होगी, एडमिशन भी होगा, बट आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अप्लीकेशन यहाँ लिखना पड़ता है, फिर बाद में जमा करने। आपको मान लीजिए बीस दिन का समय मिल जाता है, अप्लीकेशन लिख देते हैं, पंद्रह दिन बीस दिन का समय दे दिया जाएगा, बट टीसी आपको जमा करना पड़ेगा। तो आप ऐसा करिए, अगर आपका टीसी बन जाता है तो गारंटी आप टीसी बनवा लीजिए, गारंटी लगने ही है, चाहे आज जमा करिए चाहे दस बीस दिन बाद। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन था ये काउंसलिंग ओनली upums, मतलब एक कमेंट ये था कि ये जो काउंसलिंग होने वाली है उत्तर प्रदेश में जितने गवर्नमेंट कॉलेज हैं सभी के लिए है कि ओनली वहीं के लिए है? तो नहीं, ये सिर्फ saifai यूनिवर्सिटी का है। Uttar Pradesh university of medical science के थ्रू ही paramedical का, nursing paramedical में कोर्स में एडमिशन होता है, तो ओनली यहीं पे एडमिशन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये था कि जो ऑफलाइन या ऑनलाइन क्या होगी ये काउंसलिंग, काउंसलिंग जो होने वाली है ये ऑफलाइन है कि ऑनलाइन है क्या है। तो अभी तो एकदम क्लियर नहीं हंड्रेड परसेंट, बट ये ये मान के चलिए ऑफलाइन काउंसलिंग होने वाली है और आपकी ये काउंसलिंग जो है यहीं saifai Etawah में होगी। एक आरडी में होती है। आरडी मीन्स क्या, एक ऑडिटोरियम हॉल होता है, वहीं पे आपका क्या काउंसलिंग होती है। अच्छे से ऑनलाइन काउंसलिंग की तरह आपको फीलिंग आएगी, एक एलसीडी लग, लगेगी, एकदम आपको उस पर सब चलेगा कि कैसे काउंसलिंग होगी अच्छे से। जैसे अगर कोई स्टूडेंट हॉल में गया होगा मूवी देखने तो एकदम सेम ऐसे ही हाल है, एकदम वहाँ बैठोगे और हॉल की तरह एक पिक्चर जैसे चलता है ऐसे चलेगा सब, कितनी सीट फिल हो रही है, कितने सीटें खाली हैं, कौन सी सीट आपको फिल होने जा रही है, किस कैटेगरी में होने जा रही है, सब आपको फील होगा। तो ये एक क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन ये था कि डीडी कहाँ बनेगी। तो जो डीडी पाँच हज़ार की है, ये स्टूडेंट का क्वेश्चन था कि डीडी मतलब लानी ज़रूरी है कि नहीं। तो इतने जितने डॉक्यूमेंट उसमें बना, बन, बताए गए हैं वो डॉक्यूमेंट तो सभी ज़रूरी है ना लाने। ये कौन सा क्वेश्चन है। तो पाँच हज़ार की डीडी कहाँ बनेगी, आपका जहाँ बैंक खाता होगा वहाँ बनेगी, या फिर आपका किसी भी रिलेटिव में या किसी मम्मी पापा किसी का भी बैंक अकाउंट हो, मीन्स बैंक से ये आपका डीडी बन जाएगा, डिमांड ड्राफ्ट जिसको कहते हैं। तो आप ये हो गया। टीसी कब लगेगी, ये भी क्वेश्चन था कि टीसी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट कब लगता है। तो वैसे तो सभी डॉक्यूमेंट काउंसलिंग होने के पहले आपका वेरीफाई वहाँ पे चेक करने वाले टी सभी रहेंगे, काउंसलर रहते हैं, वो चेक कर लेते हैं आपके डॉक्यूमेंट जितने भी। बट अगर टीसी की बात करेंगे, टीसी जो ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, जब आप एडमिशन उसी दिन यहाँ एडमिशन लीजिए जिस दिन आप काउंसलिंग कराइए उसी दिन एडमिशन लीजिए, या दो तीन दिन का आपको समय मिलता है उसके बीच में आपको एडमिशन लेना रहता है। तो एडमिशन टाइम पे आपको ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट की आवश्यकता पड़ती है। ये एक क्वेश्चन था, ये भी हो गया। नेक्स्ट था बर्थ सर्टिफिकेट अलग से बनवाना पड़ेगा। ये क्वेश्चन था कि बर्थ डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जो होता है ये कहाँ पे बनेगा और कैसे बनवाना पड़ेगा। तो बर्थ सर्टिफिकेट जो है आपको नहीं, आपका जो टेंथ का मार्कशीट होता है उसमें बर्थ सर्टिफिकेट वही वही काम कर जाता है, तो बर्थ सर्टिफिकेट अलग से नहीं बनवाना है। ये एक क्वेश्चन था, ये भी आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट था हॉस्टल फैसिलिटी। हॉस्टल से रिलेटेड एक क्वेश्चन था कि हॉस्टल में फैसिलिटी क्या है, मेस की क्वालिटी क्या है, कितना चार्ज है। तो मेस की जो चार्ज लगेगा वो आपका मेस का कोई चार्ज नहीं होता, बट आपको ये है कि अगर आप खाना खाते हैं मेस में, अगर यहाँ रहेंगे तो खाना तो खाना ही पड़ेगा। तो मेस का चार्ज अभी जो है ये अलग-अलग ब्लॉक का अलग है, तो आप 2000 मान के चलिए, 2000 1900 मान के चलिए। अभी कुछ ब्लॉक में 2200 भी लग रहा है, तो 2000 आप मान के चलिए।
कि आपकी क्या खाने का चार्ज लगने वाला है और हॉस्टल का जो है वो चार हज़ार आठ सौ लगने ही वाला है। तो ये पर साल लगता है, एक साल का चार हज़ार आठ सौ रुपये हॉस्टल रहने का, ये इस, इसी वीडियो में डिस्कस हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था कि गैप सर्टिफिकेट जो है, गैप सर्टिफिकेट से रिलेटेड था कि गैप सर्टिफिकेट कहाँ बनवाना है, तो ये आपका जहाँ पे तहसील होगा वहाँ बन जाएगा। अगर आप वहाँ नहीं बनवा पाते हैं तो यहाँ पे काउंसलिंग कराने आएंगे, यहाँ तहसील है, यहाँ बन जाती है। बट हमारे अनुसार आप जहाँ पे रहते हैं वहाँ अपनी तहसील पे गैप सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। गैप सर्टिफिकेट कब होती है, अगर आप बीएससी कर रहे हैं इंटर के बाद तब भी आपकी गैप सर्टिफिकेट लगेंगे, क्योंकि ये जो फॉर्म आप अप्लाई किए थे और जो entrance exam हुआ था ये ट्वेल्थ के बेस पे हुआ था। तो ये हो जाता है, मान लीजिए हम ट्वेल्थ पास किए हैं और अपना क्या गैप सर्टिफिकेट मीन्स हमको जमा करना पड़ेगा। अगर आपका एक साल का भी गैप होगा तो गैप सर्टिफिकेट लगेंगे। ये भी एक क्वेश्चन था कि ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट मीन्स हम मान लीजिए इंटर किए बीएससी कर रहे हैं तो वहाँ पे ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट जमा हो गया, तो अगर हम मान लीजिए बीएससी सेकंड ईयर में हैं और यहाँ एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो मेरा तो ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट वहाँ जमा है, तो अगर आपका ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट जमा है तो आप वहाँ पे जाइए, बताइए कि मेरा वहाँ पे एडमिशन हो गया, मेरा ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट चाहिए, क्या मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा, तो वहाँ संपर्क करिए। अगर मिल जाता है तो ठीक है, अगर नहीं मिलता है तो यहाँ एप्लीकेशन लिखेंगे, फिर आपको डेट मिलेगा, उसी डेट के अंदर आपको जमा करना रहेगा। तो ये भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन हो गया। ये भी क्वेश्चन था कि जो टीसी था वो ओरिजिनल लगेगा कि ये फ़ोटोकॉपी लगेगा, नहीं तो जितने भी डॉक्यूमेंट हैं सभी ओरिजिनल ही लगेंगे। ये हो गया, तो ये भी आपका क्लियर हो गया कि ओरिजिनल आपके ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट लगने वाले हैं। तो इतना क्वेश्चन था स्टूडेंट, आप लोग सभी आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि कितने क्वेश्चन थे वो भी। और ये तो इसके बाद नेक्स्ट वीडियो बनेगी हॉस्टल से रिलेटेड, और सब जितनी वीडियो पॉसिबल हो पाएगी पूरी काउंसलिंग तक आपको एक एक स्टेप काउंसलिंग की बताएंगे। अभी जैसे ये मान लीजिए तेरह को अभी इसकी मेरिट लिस्ट आ जाएगी, काउंसलिंग डेट आ जाएगा, फिर उसके बाद आपको एक एक स्टेप बताएंगे कि काउंसलिंग कैसे होगी, पूरा कंप्लीट आपको वीडियो के माध्यम से हर जानकारी मिलेगी, कहीं किसी कहीं आपको जाना नहीं पड़ेगा और किसी से कोई चीज़ पूछना नहीं पड़ेगा, तो पूरा एकदम क्लियर बताएंगे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट मिलेंगे। आप प्लीज़ चैनल को शेयर ज़रूर करें, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, और डेली एक सब्सक्राइबर जितने स्टूडेंट हैं आप लोग सेल्फिश कभी ना बने, जितने भी अच्छे कमेंट करें और अपना जो है मतलब चैनल को तेज़ी से ग्रो करें। डेली अगर एक सब्सक्राइबर आप बढ़ाते हैं तो ये समझिए एक हज़ार व्यू जाते हैं, एक हज़ार स्टूडेंट देख रहे हैं, तो डेली एक हज़ार सब्सक्राइबर मान के चलिए पाँच सौ प्लस बढ़ने ही चाहिए। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को अधिक से अधिक शेयर करें। चलिए थैंक यू, नेक्स्ट वीडियो में बेस्ट वीडियो के साथ आएंगे आप ही लोग के लिए। Thank you.